नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रवि और आप देख रहे हैं Ravi Tech यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ pm kisan samman Nidhi me bank account kaise ऐड करें, bank account number kaise चेंज करें। दोस्तों दोनों चीज़ें आज इस वीडियो में पूरे डिटेल में आपको स्टेप बाय स्टेप बहुत ही सरल तरीके से बताने वाला हूँ कि कैसे आप बड़ी आसानी से pm kisan samman Nidhi में अपना बैंक अकाउंट ऐड कर सकते हैं और बैंक अकाउंट को आप दूसरा चेंज कर सकते हैं। ओके दोस्तों, चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको बता दूं, अगर आपने अभी तक pm kisan samman Nidhi में केवाईसी नहीं किया है तो फटाफट से जाके केवाईसी कर लीजिए। केवाईसी का वीडियो मैंने जो है पहले बना दिया है। केवाईसी करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आपका जो बैंक अकाउंट है वो लिंक नहीं हो पाएगा। तो आप लोग ध्यान से सुन लीजिएगा, आप लोग लिंक नहीं हो पाएगा, नहीं तो आपका जो बैंक अकाउंट है वो दूसरा बैंक अकाउंट आपका लिंक नहीं हो पाएगा। तो इसलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं कि आप लोग जो है बैंक अकाउंट को अपना लिंक करने के लिए सबसे पहले आपको केवाईसी कर लेना है। अगर केवाईसी नहीं करेंगे तो आपका बैंक अकाउंट लिंक नहीं हो, हो पाएगा। ओके दोस्तों, चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कैसे आपको करना है। ओके, तो सबसे पहले आपको दोस्तों यहाँ पे न्यू टाइप में आपको गूगल में आपको टाइप करना है pm kisan. ओके, जैसे आप pm kisan टाइप करेंगे तो आपको सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे जो है, अ, pm kisan samman Nidhi में यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारे फीचर्स यहाँ पे दिए गए। मतलब यहाँ पे E K Y C, new farmer, status of self registration, updating of self registration और यहाँ पे beneficiary status, beneficiary list. Okay, यहाँ पे edit Aadhaar feature record. Okay, इसके बाद यहाँ पे हम नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। यहाँ पे के सी सी फॉर्म वगैरह मिल जाता है आपको, download pm kisan app download कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे आपको बहुत सारे आप फीचर्स जो हैं मिल जाते हैं। तो हमें जो काम है यहाँ पे बहुत नीचे यहाँ पे से लिखा है, अगर आपको केवाईसी अभी तक नहीं किया है तो यहाँ पे क्लिक करके आप जो है अपना केवाईसी यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ पे से लिखा हुआ आधार नंबर डाल के, मोबाइल नंबर डाल के, ओटीपी डाल के आप जो है अपना केवाईसी कर सकते हैं। मैंने वीडियो बना दिया, अगर आप लोग नहीं देख पा रहे हैं, नहीं समझ पा रहे हैं तो आप लोग जाके वीडियोस देख लीजिएगा। वीडियो आपको लिंक में मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में मिल जाएगा। ओके, इसके अंदर यहाँ पे आपको न्यू फार्मर, अगर न्यू फार्मर रजिस्ट्रेशन करना है तो यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। मतलब किसी का अभी तक जो है कि pm kisan नहीं बना है, रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ है तो यहाँ पे आप कर सकते हैं। और यहाँ पे status of self registration farmer, okay, यहाँ पे अगर स्टेटस आपको चेक करना है, जैसे आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया और अभी तक जो है आपका जो है शो नहीं कर रहा है, पेंडिंग दिखा रहा है, तो यहाँ पे आप स्टेटस चेक कर सकते हैं। अपडेटिंग ऑफ सेल्फ रजिस्ट्रेशन फार्मर, अगर आपका कुछ भी अपडेट करना है, रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं, अपडेट करना है, उसमें कुछ चेंज करना है, छेड़छाड़ करना है, तो यहाँ से आप कर सकते हैं। ओके, यहाँ पे बेनिफिशियरी स्टेटस, बेनिफिशियरी स्टेटस मतलब आपका जो है किसने आपका लिस्ट में नाम आया हुआ नहीं आया हुआ है, यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। ओके, तो एडिट यहाँ पे बेनिफिशियरी लिस्ट यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हैं, लिस्ट भी आप चेक कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे एडिट आधार, अ, फेलियर्स, यहाँ पे से लिखा फेलियर रिकॉर्ड, ओके सॉरी रिकॉर्ड यहाँ पे लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है, क्योंकि अगर आपको अपना बैंक अकाउंट ऐड करना है तो आपको यहाँ से क्लिक करना है। यहाँ पे एडिट पे क्लिक करेंगे, एडिट पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर डालना है। ओके, तो यहाँ पे आपको आधार नंबर डालने के बाद आपको क्या करना है, नहीं तो आपको रजिस्ट्रेशन नंबर अगर आपको मालूम आपको मालूम है रजिस्ट्रेशन नंबर तो आपको यहाँ पे डालना है और मोबाइल नंबर डालना है और यहाँ पे कैप्चर कोड डाल के आपको यहाँ पे सबमिट करना है, सर्च करना है। ओके, तो सर्च करेंगे तो आपका जो है डिटेल पूरा पूरा खुल जाएगा, मतलब जितना भी आपका डिटेल आपने फिल किया है, खतौनी नंबर वगैरह सब यहाँ पे आपका आधार नंबर वगैरह सब आ जाएगा। आपको वहाँ पे जाके आपको अपना आधार नंबर वगैरह चेक कर लेना है। इसके बाद आपको जो है बैंक account number वहाँ पे आपको शो करेगा, तो आपको bank account number ऐड कर लेना है। ओके, तो bank account number change कर लेना। लेकिन एक चीज़ और आपको ध्यान से बता दूँ, आपको ध्यान से बता दूँ, एक, एक चीज़ और ध्यान से समझ लीजिएगा, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर दोस्तों आपका अभी जो है new रजिस्ट्रेशन हुआ है, अगर आपका new रजिस्ट्रेशन हो रहा है तो उसमें जो है बैंक अकाउंट नहीं मांग रहा है, उसमें जो है आधार से आपका पैसा आएगा डायरेक्ट, तो आपका आधार नंबर सही होना चाहिए और आपका पैसा जो है हंड्रेड परसेंट आ जाएगा। अगर दोस्तों आपका पहले से हुआ है, पहले रजिस्ट्रेशन हुआ है तो उसमें बैंक अकाउंट मांगता था, तो बैंक अकाउंट आपको ऐड करना पड़ेगा। ओके, बैंक अकाउंट अगर आपका ऐड हो जाएगा तो आपको पैसा आएगा। बैंक अकाउंट पहले का रजिस्ट्रेशन है तो आपको अपना बैंक अकाउंट चेक कर लेना है, बैंक अकाउंट को वहाँ से डिलीट कर देना है, दूसरा बैंक अकाउंट यहाँ से ऐड कर लेना है। ओके, इस तरीके से। ओके, अगर आपका अभी जो है आपने अभी रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो आपको आधार से पैसा आएगा, तो आधार से आपको अपडेट नहीं करना है और आपका पैसा जो है हंड्रेड परसेंट आता रहेगा। अगर आपको कोई डाउट होता है, कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई जरूर करूँगा। ओके दोस्तों, तो बस आज की रिपोर्ट में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।